नमस्कार सभी को, मैं Mattu Kewat. मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से दो अंकों में दो अंकों का गुणा जो है मैं हल करके बताने वाला हूँ आसान विधि से कि आप इस गुणा को हल कर सकते हैं। तो देखिए, इसमें पहला सवाल है, आपको 36 में 16 का गुणा करना है। तो 36 में 16 का गुणा करने के लिए पुरानी विधि तो आप जानते हैं, ये यह नई विधि से मैं इसका गुणन करके आपको बता रहा हूँ। 36 में 16 का गुणा करने के लिए बच्चों डायरेक्ट एक तिर्यक गुणा की विधि से मैं आपको ये सवाल हल करके बताने वाला हूँ। तो इसके लिए हमें करना क्या है, जैसे देखिए मैंने ये और बी इसको मान लिया और इसका ए, इसको सी और इसको डी मान लिया। तो इस सवाल को तिर्यक गुणा से हल करने के लिए इसको करते क्या हैं, देखिए इसको तीन स्टेप में हल करते हैं। पहला स्टेप इसका इसमें गुणा करते हैं, बी गुणे डी हम करेंगे, पहला बी गुणे डी कर दिए। दूसरे स्टेप में हमें करना क्या है, ए का गुणा डी में करना है, धन सी गुणे बी करना है, सी गुणे बी करना है। और तीसरे स्टेप में हमें क्या करना है, ये गुणे सी करना है। अर्थात पहले हमें इसका गुणा इसमें करना है, उसके बाद इसका गुणा इसमें, इसका तिर्यक गुणा करके हमें क्या करना है, इसको जोड़ना, उसके बाद इसका गुणा इसमें करना है। तो इस तरह से इस गुणन की विधि से सवाल को देखते ही हम इसको आसानी से हल कर सकते हैं। बस बशर्ते हमें ये तीन स्टेप याद रहना चाहिए, पहला स्टेप, दूसरा स्टेप और तीसरा स्टेप। पहले स्टेप में इसका गुणा इसमें करके हमें लिखना है, हासिल को अलग करना है। इसके बाद इसका गुणा इसमें और इसका गुणा इसमें करके जोड़ करके हमें लिखना है और अंत में इसका गुणा इसमें कर देना है। तो इस तरह से ये गुणन विधि के द्वारा ये दो अंकों की सवाल को आसानी से हल किया जा सकता है। तो आइए देखिए मैं आपको इस गुणन विधि से इस सवाल को किस तरह से हल करके बता रहा हूँ। तो 36 में 16 का गुणा करना है तो हमें पहले क्या करना होगा, पहले स्टेप में हमने क्या किया, छः का पहाड़ा छः बार पढ़े, छः छवा के छत्तीस आ गया और इसका हासिल हमने यहाँ ले लिया छत्तीस की तीन। इसके बाद हमने छः का गुणा तीन में किया, छः के छः, छः दूनी बारह, छः त्रिक ये अट्ठारह हो गया। इसके बाद छः का गुणा एक में किया, छः एक कम छः हो गया। यहाँ हमें क्या करना है, हासिल को जोड़ते समय इकाई का अंक इकाई के नीचे, दहाई का अंक दहाई के नीचे। यदि हम इकाई दहाई लिखने में गलत कर देंगे तो हमारा जोड़ क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब देखिए हम इसका जोड़ करते हैं, अठारह में छः जोड़ेंगे और तीन जोड़ेंगे तो इकाई अंक से यदि जोड़ते हैं तो आठ दो दस, दस चार चौदह, पंद्रह सोलह सत्रह, सत्रह के सात हो गया, हासिल एक हो गया, एक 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 दो हो गया। इसका मतलब ये सत्ताईस आ रहा है। सत्ताईस का अब यहाँ हम क्या करेंगे, सात लिखेंगे और ये हासिल दो इसको हम अलग लिख लेंगे। अब तीन का गुणा एक में करेंगे, तीन एक कम तीन और तीन में ये दो जोड़ देंगे, तीन दो पाँच हो जा रहा है। तो पाँच सौ छिहत्तर जो है इसका उत्तर आ रहा है। छत्तीस में सोलह का गुणा करने पे पाँच सौ छिहत्तर उत्तर आता है। यदि हम इसी सवाल को पुराने विधि से करेंगे तो देखिए किस तरह से इसको हल करेंगे। छत्तीस गुणे सोलह, गुणा का निशान लगा देंगे, इकाई अंक से इकाई के छह छवा के छत्तीस, छत्तीस के छः हासिल तीन, छः के छः, छः दूनी बारह, छः त्रिक अट्ठारह, अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस हो गया। उसके बाद क्या करते हैं, इकाई अंक पे शून्य लगा देते हैं और दहाई अंक का गुणा करने के लिए दहाई अंक के नीचे से लिखना शुरू करते हैं। ये हमें यहाँ याद रखना रहता है। तो छः एक कम छः हो गया और एक तिहाई तीन हो गया। अब इसको हम जोड़ लेंगे, छः छः एक सात, तीन दो पाँच। तो इस विधि से सवाल को भी हल कर किया जा सकता है। यदि आपको इस विधि से सवाल हल करना अच्छा लगता है तो इस विधि से सवाल हल करिए, या और गुणन विधि से यदि आप सवाल को हल करते हैं तो गुणन विधि को आपको याद करना है और उससे सवाल आप जल्दी से और बहुत ही आसानी से उस विधि को ध्यान में रख करके सवाल को आप क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं। इसके अंतर्गत एक उदाहरण और देखते हैं। गुणन विधि से हल करने के लिए नब्बे गुणे हमें पंद्रह करना है। नब्बे में पंद्रह का गुणा करने के लिए मैं गुणन विधि से देखिए हल करा रहा हूँ। नब्बे में पंद्रह से ये गुणा करना है। अब मैं गुणन विधि का उपयोग कर रहा हूँ। देखिए पाँच शून्य शून्य हो गया, किसी भी संख्या में शून्य से गुणा करने पे शून्य आता है। अब तिर्यक गुणा के विधि के अनुसार नौ पचे इसका गुणा मैंने इसमें किया, नौ पचे पैंतालीस हो गया, और इसका गुणा मैंने इसमें किया एक शून्य शून्य हो गया, ये शून्य जोड़ दिया, पैंतालीस आ गया। पैंतालीस का मैंने पाँच यहाँ लिख दिया। अब क्या करना है, इसका गुणा इसमें किया, नौ एक कम नौ, और ये चार जो हासिल है इस चार को इसमें मैंने जोड़ दिया, नौ एक दस, दस तीन तेरह हो गया, और मैंने यहाँ लिख दिया तेरह। तो इस तरह से नब्बे में पंद्रह का गुणा करने पर उत्तर जो है एक हज़ार तीन सौ पचास उत्तर आ रहा है। यदि इसी सवाल को हम गुणन विधि से इस तरह से लगाएंगे अपनी प्रचलित विधि से, तो नब्बे गुणे पंद्रह में हमें क्या करना होगा, पाँच शून्य शून्य नौ पचे पैंतालीस, इकाई अंक के नीचे शून्य लगा के दहाई अंक से गुणा करने के लिए दहाई अंक से लिखना शुरुआत करेंगे हम। इसे हमें यहाँ याद रखना है। एक शून्य शून्य हो गया और नौ एक कम नौ हो गया। अब इसको जोड़ देंगे, शून्य हो गया, पाँच हो गया, नौ एक दस, दस तीन तेरह हो गया। तो इसका उत्तर हमें प्राप्त हो गया एक हज़ार तीन सौ पचास। तो इस तरह से दो अंकों में दो अंकों का गुणा करके हमें क्या करना रहता है, सवाल को हल करना रहता है। तो इस सवाल को मैंने आपको दो विधि से बता दिया है। अब आप किस विधि से हल करना चाहते हैं। तीसरा सवाल, एक उदाहरण और हम देखते हैं। सिक्सटी सिक्स में हमें क्या करना है, बत्तीस का गुणा करना है। सवाल को देखते ही हम तिर्यक विधि से यदि लगाते हैं तो इस तरह से हम इस सवाल को लिख करके छः दूनी बारह, बारह का दो हासिल एक, इसका गुणा इसमें छः दूनी बारह, छः के छः, छः दूनी बारह, छः त्रिक अट्ठारह लिख लिया हमने इसको। आठ नौ दस ग्यारह के एक हासिल एक, इकतीस आ गया। इकतीस का हमने एक लिखा और ये तीन को हासिल लगा दिया। अब इसका गुणा इसमें कर दिया, छः के छः, छः दूनी बारह, छः त्रिक अट्ठारह जोड़ दिया हमने, आठ नौ दस ग्यारह के एक हासिल एक, इक्कीस आ गया। और हमें इसका उत्तर डायरेक्ट प्राप्त हो गया कि छाछठ में बत्तीस का गुणा करने पर दो हज़ार एक सौ बारह उत्तर प्राप्त होता है। और यदि इस सवाल को हम अपनी प्रचलित विधि से हल करते हैं तो छाछठ लिख करके बत्तीस लिखना पड़ेगा। छः दूनी बारह, बारह के दो हासिल एक, छः दूनी बारह, बारह एक तेरह हो गया। इकाई अंक के नीचे शून्य लगाना है, दहाई अंक को जोड़ गुणा करते समय दहाई अंक के नीचे ही लिखना है, ये हमें यहाँ याद रखना है। छः के छः, छः दूनी बारह, छः त्रिक अठारह, अठारह के आठ हासिल एक, अट्ठारह, छः के छः छः बारह, छः त्रिक अट्ठारह, अट्ठारह एक उन्नीस, और इसको हमें जोड़ देना है, दो हो गया। आठ, नौ, दस, ग्यारह एक हासिल एक, नौ, दस, ग्यारह ग्यारह एक हासिल एक, दो, इसका उत्तर प्राप्त हो गया दो हज़ार एक सौ बारह। तो इस विधि से भी हम सवाल को हल कर सकते हैं। यदि ये विधि हमने याद कर लिया तो इस विधि से हम सवाल को बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी से उसे सवाल को देखते ही हम क्या कर सकते हैं, हल कर सकते हैं। हमें हासिल को ध्यान से देख करके लगाना है। तीसरा सवाल है, देखिए पैंसठ में हमें चौदह का गुणा करना है। तिर्यक गुणा की विधि से देखिए मैं सवाल को हल कर रहा हूँ। पैंसठ में चौदह का गुणा करने के लिए मैंने इसको लिख दिया। अब क्या करना है, तिर्यक विधि से देखिए मैं सवाल को हल कर रहा हूँ किस तरह से। पाँच चौका बीस, बीस का मैंने जीरो लिख दिया, हासिल दो लगा दिया। छः चौका चौबीस और पाँच एक कम पाँच। ये हासिल को जोड़ते समय इकाई के नीचे इकाई, दहाई के नीचे दहाई, पाँच चार नौ दस ग्यारह, ग्यारह के एक हासिल एक, दो एक तीन हो गया, इकतीस आ गया। अब इकतीस का एक मैंने लिखा, ये तीन जो है हासिल यहाँ लगा दिया, इसका गुणा इसमें किया, छः एक कम छः, छः तीन नौ हो गया, ये नौ मैंने लिख दिया। अब इसका उत्तर हमें प्राप्त हो गया कि पैंसठ में चौदह से गुणा करने पर नौ सौ दस उत्तर प्राप्त होता है। इस सवाल को मैं आपको इस विधि से भी हल करके बता दे रहा हूँ। पैंसठ में चौदह का गुणा करने पर देखिए पाँच नौ चार पंचे बीस हो गया, बीस का हमने शून्य हासिल दो, चार छः चौबीस, पच्चीस छब्बीस हो गया, छब्बीस लिख दिया, इकाई के नीचे शून्य लगा दिया और दहाई के अंक से गुणा करना है, एक पंचे पाँच लिख दिया, छः एक कम छः लिख दिया। अब इसको जोड़ दिया हमने, पैंसठ एक कम पैंसठ, शून्य छः पाँच ग्यारह के एक हासिल एक, छः दो आठ, आठ एक नौ। तो इस तरह से ये नौ सौ दस इसका उत्तर प्राप्त हो गया। तो इसी सवाल को और भी विधि है, चौखट विधि से भी हम सवाल को हल सकते हैं। तो आप इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से दो अंकों में दो अंकों का गुणा करना, इन दो विधियों से इसकी जानकारी प्राप्त करिए तथा मेरे आगे आने वाले चैनल, आगे आने वाले वीडियो के लिए आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद सभी का।